तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। Why should curd and sour substance not be kept in brass and copper vessels. तो यहाँ पे बोला गया है कि curd हो गया या हमारे कोई भी खट्टे पदार्थ हो गए, हम उनको brass और कॉपर वेसल्स में क्यों नहीं रखते हैं, उनके बर्तन या उनके कंटेनर में क्यों नहीं रखते हैं। तो brass और कॉपर सिंपली हमारे मेटल्स हैं और यहाँ पे हम देखते हैं आंसर में क्या लिखा गया है, फिर हम इसको और डिस्कस करेंगे। Curd and other sour substances contain acid. तो इन दोनों में यहाँ पे क्या होता है, एसिड होता है। जितने भी हमारे खट्टे पदार्थ होते हैं, चाहे वो लेमन हो चाहे वो पिकल्स हो, उनमें हमारा क्या प्रेजेंट होता है, एसिड प्रेजेंट होता है। When these substances are kept in brass and copper vessels, अगर हम यहाँ पे इन सबस्टेंस को, ये भी जो पदार्थ होते हैं खट्टे पदार्थ, अगर हम इनको brass और कॉपर्स के बर्तन में रखेंगे तो यहाँ पे होगा क्या, the acid reacts with metal and liberated hydrogen gas. तो वहाँ पे जो एसिड जो इनमें प्रेजेंट होता है वो क्या करता है, यहाँ पे मेटल से रिएक्ट कर सकता है और वहाँ पे हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी और बाकी अदर हार्मफुल सब्सटेंस रिलीज होंगे जो हमारे खाने को, जो हमने यहाँ पे रख रखे खट्टे पदार्थ, वो यहाँ पे क्या हो सकते हैं, खराब हो सकते हैं। तो इसके मैं यहाँ पे सिंपल रिएक्शन बताना चाहता हूँ। अगर यहाँ पे मैं एसिड, यहाँ पे अगर यहाँ पे कोई एसिड है, मतलब यहाँ पे मान लो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और यहाँ पे कोई मेटल है जैसे कि मैग्नीशियम हो गया, कॉपर हो गया या हमारा brass कोई भी हो गया, अगर यहाँ पे दोनों कोई भी चीज़ यहाँ पे रिएक्ट करती है तो यहाँ पे हमारा क्या बनता है, सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस क्या होती है, रिलीज होती है। क्या होता है हमारा, सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस यहाँ पे रिलीज होती है, जिससे जो हमारा sour सबस्टेंस है वो हमारा यहाँ पे क्या हो सकता है, स्पॉइल हो सकता है। क्या हो सकता है, खराब हो सकता है। इसलिए हम यहाँ पे कॉपर के बर्तन या brass के बर्तन में इनको नहीं रखते हैं। तो यहाँ पे होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।